है गाईस तो कैसे आप लोग होप सच्छ होंगे मैं अच्छा हों दो करता हूं आप अच्छे हों तो आपका स्वागत करता हूं मैं एक जरी व्लोक्स में हम घर में बैटे बैटे काड़ी की सर्विस कैसे करें वह वीडियो आज मैंने बना कि आपके लिए प्रॉपर दिये औ और कुछ बेसिक टूल सी मदद से हमने सर्विस करिये जार भी कोई एडवांस टूल्स नी चाहिए हमें और जो इसमें सर्विस हमने करिये फोर स्टैप में है प्रॉपर फरस्टैप हमारा इंजन ओल ट्रेन करना फिर इंजन लानना सेकंड स्टैप हो हमारा कार्वेटर ट् आज का एमर में रखना चाहूंगा 40 लाइक्स और करा दो यार होप सो तुम कराई दोगे 40 लाइक्स तो लाइक और लाइक और सिस्क्राइब शेयर जरू करना और लास तक देखने वीडियो तिल देन इंजोई दा वीडियो अब मैं लाइक टूल वह था 12 नंबर का रिंड टॉर्क रिंड चाहिए जिसमें 12 नंबर के गोटी लगाएंगे और जो हमारा ड्रेन बोल्त होता है 12 नंबर का होता है उस खुलेंगे और इंजोनल ट्रेन करेंगे तब तो अब हुम अपना डेन बोल्ट खोल रहे हैं टॉक्ट के मदभध से कर जैसे आप देख रहे हैं इनेन इन काल से प्छेंज करें यह देंगिज गर रहे थे तो अब थोड़े इसको छोड़ देता है जब तरह निकलता है अब जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि पूरा इंजना निकल चुका है अब गाड़ी रेड़ी है कि हम उसमें न्यू फ्रेश ओल डाले हैं हमने अपना बार नमर का ड्रेन बोल्ट वापस लगा दिया है उसकी जगे पे और मेक शूर कि आप उसको फूल टाइट करें वनना तेल लीक कर जाएगा और जैसे कि आप यह देख रहे हैं यह हमारा फर्स्ट टेप कंप्लीट हो गया है तो गाइस हम जो इसमें इंजिन उयल यूज करने वाले हैं वह मोटेल का 45W 40 है सिंथेटिक ओल है प्रॉपर फुल सिंथेटिक सेमी सिंथेटिक नहीं है इसकी अच्छी बात है कि यह 5-6000 किलोमेटर भी आराम से चल जाता है है विदाओ मिलंद कोई दिक दिख खिए और इंजिन बहुत प्रॉपर स्मूज भी चलता है तो अब इसके बद हम इस यह एक इंजिन ओल समें डाल स्वी दालेंगे और फिर हम डालेंगे अपना मोटूल 45W 14 ग्रेट का इंजन अपने इंजन में जो इंजन ओल हो तीरे देरे डालें वनना इंजन बैक माट जाएगा और साइट से निकल जाएगा हो इसलिए इसका यह धान लगें और जो इंजन है इंजन ओल को थोड़ा टाइम दे उसके इंजन के अंदर जाने का और इंजन डाल लेके बाद भी थोड़ा गाड़ी 10 से 15 मिनट स्टार्ट आइडल करके छोड़ दें जैके इंजन ओल पर उसके अंदर चले है और अब हम इसकी कैप वापस लगा देंगे और इसको प्लास से प्लायर के मेरे से टाइट करते हैं जाकि इन जोनल वहां से बैक ना मार दें तो अब हमारा प्रॉपर फ्रस्ट स्टेप कंप्लीट हो गया तो आपने सेकंड स्टेप में और हम अपना अपना सेकंडरी एर फिल्टर क्लीन कर सकते हैं और फाइफ टूबिस के बीच में अब जल्ड़ खराब नहीं होता है पैट्रोल रशाप करके ठी हो जाता है और इस स्क्रिंग वाल और सिंपल नाहीं को एक नाड़ काम बहुत इंपॉर्टन इक थाधर काम इसको कमी च्रिणे जिससे इस में जो हमारा प्रेट्रोल अरा उसका मिक्सटर कहोता है अधिगा अग्र आप सको चेड़ें का तो खराब हो जाया और अपने क्रश कवर को खूलने के लिए जैसी हम खूल रहे हैं देख पा रहे हैं और हमारा क्लच कवर पूरा खुल चुका है और आपके सामने पूरी क्लच असेमली आ गई है जो पावर ट्रांसपेट होती है और आपको चलाके भी दिखा रहे थे हैं कि कैसे कर्शें सेंबली काम करती है अभी जैसी के हमारे जो पीछे को पीछे का वह एंगेज नहीं हुआ है जैसी हम एक्सलिटर देता है और पावड ट्रांसपेट होने स्टाट जाती है कटोरी कि तक मारे टीरे गाड़ी कर दूस्वेरे के योरी परते हैं दूस्झिक के बना देते है लिए ज़रए बना देते हैं लिएमें ज़रूरिया कापारे का योड ना हम कोल लेते हैं यह क्लश होल्डर है जो हमने घर में बैठे बेना अपने जो गार से बना है इससे हम खोलेंगे इसको पीछे जो हमारा लगेगा इसमें 19 नंबर का बोल्ट लगेगा को खोलने के लिए अब यह हमारी पूरी क्लश असमली है जैसे हम आपको बताता है तीन क्लश होते हमारे इसमें इतीन क्लश और यह चुछ चिक नहीं होगे इसलिए जो हैंडल वाइबरेशन की प्रॉब्लम आ रही थी स्कूटी में उस्वेरी सही आ रही थी चुकि जो चुछ है वह पकड़नी बनारे पा रहे हैं क्लश के पर जो कटोरी है जो यह दिखा रहा हूंको तो अब हम किस के लिए हम क्या करें तो हम पकड़ेंगा इस कटोरी को और रेगमाल से इसको किसेंगे जाकि यह थोड़ा चिकने से थोड़ा रफ हो जाए ईता कर बस शुकी है है अब दशीय थी चुकिरा यह त्मस्ष खाष है कि मेर विंए पोरी रफ़ रफ़ है। दो पक्तोरी हो डाय supports आप हैंज्माल से इन को इसमें क्तोरी अंचरतों कटोरी को को अब हम सब बढ़े को किसेंगे जादा क्लश्यू खरीदने पड़ेंगे जिनकी कोस्ट अप्रॉक्स जो जेनियून क्लश्यू की जो कोस्ट अप्रॉक्स नाइन ड्रेट के आसपास है तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखें तोड़ा से किसने रफ करना उसको चिकने हो चुके हैं पूरा नहीं किसने है किसने हो चित रखें monitor क्म तो खरूओंगे ज़ग़ेंगे किसने हा फीज़क्स ऑनीरों प्रेजर तो अब हमारे तीनों क्लश्यों हो गए है रफ कर दी हमने उनको अब वो प्रॉपर हो चुके हैं और अब प्रॉपर फिट हो चुके हैं कि वह प्रॉपर पकड़ पना पाएं और पाव अच्छी से टांस्पिट कर पाएं इससे हैंडल वाइबरेशन की प्रॉब्लम भी खतम हो जाती है और साथ में गाड़ी का पिक अप जो प्रॉब्लम होती हो ठीक हो जाती है तो मेक शूर गाड़ी को इस चीज का काम आप तू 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 त्री सर्विस के इंटरवल के बीच में कराएं बार बना करें अब हम इसको दबाएंगे से अंदर बैल डालेंगे और इसक एक लए से सम्बली के अंदर अब हमस्किया जो बॉल्ट है उनीच नमर का कि अधर श्रीग का उसको में कलच ओलर से होल करके सको तू नमबर के जो पाना उता उसे टाइट करेंगे मेक सुर्ब्स को तक से टाइट करें मनना यह नट खुल सकता है और अगर भी मोशन में खुल गया तो आपका डेमेज कर सकता है क्लेश्ट असम्ली इसमें आपको टॉर्क रिंज की जरुवत पड़ेगी जो टॉर्क रिंज है उससे जार अच्छे से टाइट हो पाता है ना कि कोई और आप टूल यूज करें मेरे तो मेरा रेक्मेंड यह हुआ कि आप टॉर्क रिंज का यूज करें टाइट करने के लिए पूरी हमने फिट क कि अच्छ करण बोल्ट होते हैं उनको प्रॉपर सीदह ही लगा के टाइट करना कभी कुछ लोग क्या करते हैं नको टेड़े टाइट कर देते हैं उससे दिकत किया दिया आती है उसका बोल्ट खुलता नहीं असानी से जो खोलते है इसको एह दिकत स्कूठी मेरा पहले उस अगर जारताकत लगाते तो वो बोल्ट तूट सकता था और वो अंदर ही रहता पर्मेंटली तो इन चीजों को प्रॉपर दियान रखें और जंटरी ट्रीट करें नटों और प्रॉपर नट लगाएं और फुल टाइट कर दें उनको फिर तो अब मारा हो चुग है तर शिए अब और आब और आधि मेंटली तो अब मारा हो चुग है थल्सकी दोब मारा अबड़ानिक्शारी। स्टेप प्रॉपर कम्प्लीट तो अब हम आजा थे अपने स्टेप फूर में इसमें इस एर फिल्टर देखा तो साप था गंदा नहीं था हमने उसको बस थोड़ा सा जाड़ दिया उसके अंदर की डस्ट विगर हटा दी थी और उसको वापे सी फिट कर दिया वापस और है उसमें लगाके फुल टाइट करेंगे उसको तो यह हमारा फॉर स्टेप कंप्लीट हो चुका है है गाइस तो कैसे लगी आपको यह वीडियो ओप सच्छी लोगी चुकि मैंने इसमें हर एक पार्ट प्रॉपर दिखाया है जड़ा कट पेस्ट नहीं करा है उसमें फास्ट परवर्ड भी नहीं करा है और इस बार लगते हैं वीडियो का एम 50 लाइक्स का पहली बार रख करा है मेरे एक वीडियो में यूजरें लाइक आरे पर आप हमारे सस्क्राइबर इंक्रीज नहीं हो रहे हैं तो वह यह जितने में लोग देख देख थे लार भाई साथ रहे घर मन जाना और तिल देन यहीं मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में प्याइघ